देश कोविड के प्रकोप से तो जीत गया है, हमने कोविड में जीत हासिल कर ली है, बहुत सारे अपने लोगों को खोकर, बहुत अपनों को, अपनों की जानों को गंवाकर हम विजयी हो चुके हैं। लेकिन फिर से कोविड को लेकर लोगों के बीच में चिंताएं बढ़ने लगी हैं जब से ये खबर आई है कि Covishield लेने से लोगों को दिल का दौरा पड़ सकता है। ये खबर सामने आने के बाद लोगों ने अपने वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को खोजना शुरू किया। सब ये जानने की को, कोशिश करने लगे कि उन्हें कौन से वैक्सीन से प्रोटेक्ट किया गया था। उस समय बहुत सारे वैक्सीन हमें लगाए जा रहे थे, करीब तीन चार वैक्सीन जो है वो लोगों को लगाए जा रहे थे। तो लोग वैक्सीन सर्टिफिकेट पर जाकर ये जानने की कोशिश कर रहे थे कि उन्हें Covishield लगा है या कोई और वैक्सीन लगा है। इसी बीच एक चीज़ सामने आती है, वो ये कि वैक्सीन सर्टिफिकेट से मोदी जी की तस्वीर को हटा लिया गया है। इसी से लोगों के बीच में एक सवाल खड़ा होने लगता है कि आज तक पेट्रोल पंप पर बैनर टांग कर ये बताने की कोशिश की गई कि इतने करोड़ लोगों को वैक्सीन लगाने का गौरव जो है वो भारत को हासिल हुआ है, इतने लाख लोगों की जिंदगी बचाने का गौरव जो है वो भारत को हासिल हुआ है और इसके कर्णधार जो हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। नरेंद्र मोदी जी की वजह से भारत के तमाम लोगों की जान बची है। नरेंद्र मोदी जी ने इतने करोड़ लोगों को जो है वो वैक्सीन दिलाया है, इसके लिए नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि ये मैं कह रही हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप एक दो बैनर जो है वो देख लीजिए, बैनरों में क्या लिखा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दीजिए इसलिए क्योंकि उन्होंने भारत के तमाम आबादी को वैक्सीन लगाया है, दो सौ करोड़ लोगों को वैक्सीन लगा दिया, इतने इतने करोड़ लोगों को वैक्सीन लगा दिया, इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दीजिए। हालांकि उसके इस बैनर को लेकर भी सवाल खड़ा हुआ था कि जब जन जब पैसा देश का, देश के ही लोगों को लौटाया जा रहा है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद क्यों दिया जाए। लेकिन तब भी क्योंकि एक एक समय बहुत खराब समय था, उसमें एक बड़ी आबादी को वैक्सीनेट करना एक बड़ी चुनौती थी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसमें अच्छा काम किया था, इसलिए उनको जो है वो धन्यवाद देना चाहिए था। लेकिन धन्यवाद देने के लिए पैसा खर्च किया जाए, विज्ञापन छपवाया जाए और विज्ञापन ऐसे वैसे जगहों पर नहीं, हर सार्वजनिक जगहों पर वो बैनर जो है वो टांगा गया था, चाहे पेट्रोल पंप हो चाहे चौराहे हो, हर जगह ये कहा जा रहा था कि वैक्सीन के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद देना चाहिए। लेकिन अब जब उसी वैक्सीन पर सवाल खड़ा होने लगा, जब Covishield पर सवाल खड़ा होने लगा, तो सबसे पहले लोगों ने ये नोटिस किया कि जो वैक्सीन का जो सर्टिफिकेट है उससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर गायब हो गई। तो लोग यही सवाल कर रहे थे कि आज तक तो हम धन्यवाद दे रहे थे, अब आपका तस्वीर क्यों गायब हो गया। इस पर जब सवाल किया जाता है तो कई चीजें सामने आती हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि दो हज़ार इक्कीस में केरल हाई कोर्ट में ये बवाल गया था। ये कहा गया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस चीज का श्रेय क्यों ले रहे हैं, क्यों जब किसी भी देश में वैक्सीन लगाने वाले पीएम ने अपनी तस्वीर नहीं छपवाई वैक्सीन सर्टिफिकेट पर, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वैक्सीन सर्टिफिकेट पर अपनी तस्वीर क्यों छपवाई, उन्हें नहीं छपवाना चाहिए था, देश का पैसा था। इस तरीके की विवाद जब आ, केरल हाई कोर्ट में पहुंचती है तो हाई कोर्ट ये कहता है, हाई कोर्ट के जो जज हैं वो ये कहते हैं कि क्योंकि प्रधानमंत्री सब सारे देश के प्रधानमंत्री को इस बात की खुशी नहीं होगी, लेकिन हमें इस बात की खुशी है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री ने इतने सारे लोगों को वैक्सीनेट किया है, इतने सारे लोगों को सुरक्षित किया है, इसलिए उनको धन्यवाद देने के लिए इस तरीके की चीज़ें होनी चाहिए। तो उनके फोटो को लेकर उस समय भी बवाल हुआ था, दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस की बात मैं कर रही हूँ। लेकिन अब हालात ये हैं कि अब Covishield को लेकर जब बवाल होता है, लोग जब कोविन साइट पर जाकर ये सर्च करते हैं कि उन्हें कौन सी वैक्सीन लगी है, तो वहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का तस्वीर हटा हुआ है। हालांकि स्लोगन वही है जैसी वैक्सीन के सर्टिफिकेट जो मिलता था वो वैसा ही है, लेकिन वहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर जो है वो हटा ली गई है। जब ये ये सवाल हेल्थ मिनिस्ट्री से पूछा जाता है, भारत सरकार की हेल्थ मिनिस्ट्री से ये सवाल पूछा जाता है कि ये बताइए कि आज तक आप धन्यवाद मांग रहे थे, आज तक आज तक आप क्रेडिट मांग रहे थे, आज तक आप ये कह रहे थे कि भारत के तमाम लोगों को वैक्सीन देने के लिए आप हमें धन्यवाद करिए, तो आज आपने सर्टिफिकेट क्यों हटा लिया? तो इस पर हेल्थ मिनिस्ट्री ने यह जवाब दिया कि देखिए भाई, देश में चुनाव चल रहा है, आचार संहिता लगी हुई है, आचार संहिता में तमाम जो भी योजनाएं चलती हैं उसमें प्रधानमंत्री हों या जो भी नेता हों उनकी तस्वीरें अमूमन हटा ली जाती हैं और देश में इस समय लोक लोकसभा चुनाव चल रहे हैं, इसलिए क्योंकि चुनाव आयोग ने चुनाव आयोग की गाइडलाइन है इसलिए हटाया गया है, ये हेल्थ मिनिस्ट्री का ये कहना है। और इससे पहले लेकिन एक बात ज़रूर, ये सवाल ज़रूर खड़ा होता है कि कल तक जब श्रेय लेने की बात थी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर थी, आज हटा ली गई। अब ये मुझे नहीं पता कि ये चुनाव आचार संहिता की वजह से है कि नहीं है, लेकिन इससे पहले कई ऐसे दावे किए जा रहे हैं कि जितने बार भी विधानसभा चुनाव हुए उस समय भी जो है वो वैक्सीन से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर जो है वो हटाई गई थी। तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये इसलिए ही हटाई गई हो। अब बाकी आपकी इस पे अपनी क्या राय है वो हमें ज़रूर बताइएगा। ये विवाद क्यों छिड़ा ये मैं आपको बता देती हूँ। एक कंपनी है एस्ट्राजेनेका, इसने यूके के कोर्ट में ये स्वीकार किया है कि इनकी वैक्सीन लेने की वजह से जो है वो तमाम तरीके की परेशानी हो सकती है। हालांकि ये केसेस बहुत कम है, लेकिन तब भी इस दुर्लभ केसों में इस तरीके की परेशानी हो सकती है कि ब्लड क्लॉटिंग हो सकती है, हार्ट अटैक आ सकता है, प्लेटलेट जो हैं वो कम हो सकते हैं। इस तरीके की चिंता जो है वो यूके के हाई कोर्ट में एस्ट्राजेनेका ने बताई। अब ये चर्चा भारत में इसलिए होने लगी क्योंकि एस्ट्राजेनेका के फॉर्मूले पर ही Covishield बनाई गई थी। सीरम इंस्टीट्यूट ने एस्ट्राजेनेका के फॉर्मूले से ही Covishield बनाया था, इसलिए भारत में इस तरीके की चिंताएं हो रही हैं कि जब फॉर्मूला वही था और यूके के कोर्ट में उस कंपनी ने खुद माना है कि उनके उनके वैक्सीन लेने की वजह से तमाम तरीके की परेशानी हो रही है, टीटीएस की परेशानी हो रही है, ब्लड क्लॉटिंग हो रही है, हार्ट अटैक आ रहा है, तो क्या भारतवासियों पर भी इस तरीके की चिंताएं हैं? क्या भारतवासियों पर भी इस तरीके के काले बा, बादल जो है वो मंडरा रहे हैं? तो इस पर जो है एक कमेटी बना ली गई है, जांच शुरू कर दी गई है और ये देखना होगा कि आ, कितना ज़्यादा ये खतरनाक है Covishield. बाकी अभी रिसर्च की बात है तो ज़्यादा नहीं कहा जा सकता, जब कमेटी जो रिसर्च करके सामने लाएगी वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। बाकी वैक्सीन सर्टिफिकेट से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर हटाने को लेकर आपकी क्या राय है? क्या आपको सच में लगता है कि चुनाव आचार संहिता की वजह से हटाया गया है या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छवि जो है वो धूमिल हो रही थी या छवि को बचाने के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय ने ये कदम उठाया है? नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं।